मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता मेरी लाइफ की स्टोरी क्या होगी, मुझे नहीं पता मेरी लाइफ की स्टोरी क्या होगी, लेकिन उसमें एक कभी नहीं लिखा होगा, लेकिन उसमें कभी ये नहीं लिखा होगा मैंने हार मान ली। बहुत तकलीफ देते हैं, बहुत तकलीफ देते हैं वो जख्म, बहुत तकलीफ देते हैं वो जख्म जो बिना कसूर के मिले हो। नफरत, नफरत मत करना हमसे, नफरत मत करना हमसे, हमें बुरा लगेगा, बस प्यार से कह देना तेरी ज़रूरत नहीं। Hello friends, this is Vijay Raj Pushp and welcome to Learner eyes by VRP। तो हम लोग चलते हैं CTET की दुनिया में एक बार फिर से, और आज मैं आपके लिए क्लास लेकर आया हूं वृद्धि और विकास में अंतर। सबसे पहले एक चीज जान लिया जाए कि आखिर वृद्धि होती क्या है। तो जब हमारे शरीर की संरचना या आकार बढ़ना शुरू होता है तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं? वृद्धि कहते हैं। <coughs> वृद्धि जो होती है वह कैसे होती है? बाह्य रूप से होती है, जिसको देखा जा सकता है। उदाहरण के लिए देख सकते हो कि जब हमारा भार, लंबाई तथा हाथ पैर बढ़ने शुरू होते हैं तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं? वृद्धि कहते हैं। वृद्धि एक समय तक चलती रहती है, जब उसमें परिपक्वता आ जाती है तो वह क्या हो जाती है? रुक जाती है। अच्छा, वृद्धि जनरली क्या है? तो कहा जा सकता है कि वृद्धि जो होती है एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें हमारी शरीर की संरचना या आकार जो होती है उसमें क्या हो जाती है? बढ़ोतरी हो जाती है। यानी जिसे हम देख सकते हैं वो सारा का सारा वृद्धि होता है। वृद्धि एक बार हो जाने के बाद फिर से वापस नहीं लाया जा सकता है। अगर आपकी हाइट एक बार पांच फीट हो गई है तो फिर से चार फीट नहीं हो सकता है। नहीं, वृद्धि एक छोटा सा टर्म है। वृद्धि होने का मतलब यह नहीं है कि विकास भी हो रहा है। और विकास के बारे में थोड़ा सा जान लिया जाए। विकास क्या है? तो जब हमारे मानसिक, सामाजिक, संवेगात्मक और बौद्धिक पक्षों यानी सभी आयामों में परिपक्वता आती है तो उसे हम लोग कहते हैं विकास। और विकास कब तक चलता है? जीवन भर चलने वाली प्रक्रिया है। परंतु विकास की गति कभी धीमी हो सकती है, कभी तीव्र हो सकती है। विकास एक देश, एक दिशीय होता है, वर्तुलाकार होता है, स्पाइरल होता है, कभी बढ़ता है तो कभी घटता है, कभी घटता है तो कभी बढ़ता है। जैसे शैशवावस्था में बालकों का विकास सबसे ज्यादा होता है, बाल्या में थोड़ा सा घटती है, किशोरा में फिर से तीव्र हो जाती है बौद्धिक विकास, परिपक्वता अवस्था आते आते आराम से चलने लगती है। तो ये जो विकास होती है वह हम इसमें एक और पॉइंट लगा सकते हैं, पहले इसी को नीचे से ही देखा जाए। विकास जो होती है एक दिशीय या वर्तुलाकार होती है, जबकि वृद्धि जो होती है, वृद्धि वह एक रेखीय होती है। और यह कैसी प्रक्रिया है? विकास जो है निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, नहीं यह लगातार चलती रहती है, निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। जबकि वृद्धि जो होती है वह एक निश्चित समय के बाद क्या हो जाती है? एक निश्चित समय के बाद रुक जाती है। और विकास जो होता है एक निश्चित क्रम का पालन करता है, निश्चित क्रम का पालन करता है, लेकिन वृद्धि का कोई निश्चित क्रम होता है क्या? वृद्धि का निश्चित क्रम नहीं होता, निश्चित क्रम नहीं होता। विकास मात्रात्मक भी हो सकता है एवं मात्रात्मक एवं गुणात्मक दोनों हो सकता है, लेकिन जो वृद्धि होती है केवल और केवल यह क्या होती है? मात्रात्मक ही होती है। मात्रात्मक जिसे मापा जा सके, मात्रा में व्यक्त किया जा सके, चाहे वो लंबाई का बढ़ना हो, भार का बढ़ना हो, बाल का बढ़ना हो, नाखून का बढ़ना हो, वो सारा का सारा जो होती है वह क्या होती है? मात्रात्मक होती है। अब आइए एक एक करके डिस्कशन करें। जनरली आपको पता ही है कि वृद्धि <clears throat> जो होती है शारीरिक होती है, शरीर पर वो दिखता है, जबकि विकास जो होता है शारीरिक के साथ साथ सामाजिक, मानसिक एवं नैतिक भी होता है। वृद्धि विकास का एक अंग है। वृद्धि जो है, वृद्धि अगर छोटा पार्ट्स है तो विकास बड़ा पार्ट्स है, यानी विकास अगर पिताजी हैं तो वृद्धि बेटा जी है, नहीं, यानी विकास अपने अंदर वृद्धि को समाहित किए हुए हैं। अगर किसी व्यक्ति का वृद्धि हो रहा है, इसका मतलब यह नहीं कि उसका विकास भी हो रहा होगा, जरूरी नहीं है। लेकिन विकास संपूर्णता का सूचक है, संपूर्णता की बात करती है।
होगा फिर भी।
छह आयाम होते हैं ना विकास के, वो छह की बात करता है। कौन कौन? शारीरिक, संवेगात्मक, संज्ञानात्मक, मानसिक, सामाजिक, भाषाई, नैतिक और चारित्रिक, उसी को बोलते हैं चारित्रिक।
बहुत हो गए।
तो वह संपूर्णता की बात करता है। वृद्धि सतत प्रक्रिया नहीं है। वृद्धि क्या लगातार चलने वाली प्रक्रिया है? विकास सतत चलने वाली प्रक्रिया है। वृद्धि संरचनात्मक और मात्रात्मक होती है, संरचनात्मक या मात्रात्मक होती है, जबकि विकास गुणात्मक होता है। वृद्धि के लिए विकास आवश्यक नहीं है। क्या वृद्धि करने के लिए विकास जरूरी है? जरूरी है कि विकास होगा तभी वृद्धि होगा। हमारा नाखून तभी बढ़ेगा जब हमारा बुद्धि बढ़ेगा, जरूरी नहीं है।
नहीं नहीं
बिना वृद्धि के भी विकास हो सकता है।
हो सकता है।
आपकी लंबाई बढ़े चाहे नहीं बढ़े, आपकी बाल बढ़े चाहे नहीं बढ़े, लेकिन आपके मानसिक, आपकी सामाजिक, आपकी नैतिकता विकास हो सकता है। वृद्धि का स्वरूप कैसा होता है? बाह्य होता है, देख सकते हो आप। विकास का स्वरूप आंतरिक एवं बाह्य दोनों होता है। वृद्धि कुछ समय के बाद रुक जाती है, लेकिन विकास जीवन भर चलती रहती है। यानी वृद्धि प्रसव पूर्व से लेकर परिपक्वता नहीं अवस्था तक चलती है, लेकिन जो विकास होता है निषेचित डिंब से लेकर, यानी प्रसव पूर्व से लेकर और जीवन पर्यंत, मृत्यु तक, मृत्यु पर्यंत चलती रहती है। तो ये था एक वृद्धि और विकास में अंतर। मैं आशा करता हूं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो देर किस बात की है, जल्दी से लाइक बटन प्रेस कीजिए। नए व्यूअर्स हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कीजिए और अगर आपने ऑल पर यानी घंटी को ऑल पे दबा दिया है तो मैं जब भी वीडियो अपलोड करूंगा सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। तो तब तक take care, be enjoy, thanks for watching, be enjoy. जय हिंद, जय भारत।